Welcome to Mastermind Of Gk. एक बार फिर से आप लोग का स्वागत है Mastermind Of Gk में। जैसा कि आप लोग को पता है कि कांस्टेबल ड्राइवर का एग्जाम 3 जनवरी को होने वाला है। आपको 1722 सीटों की ये वैकेंसी थी फ्रेंड्स और इसका एग्जाम 3 जनवरी को होने वाला है। तो अब से आपके पास मात्र 10 दिन का समय गिना चुनाव बचा हुआ है। तो देखिए फ्रेंड्स, 10 दिन में अकॉर्डिंग टू सिलेबस आपको 10 मास्टर प्रैक्टिस सेट प्रोवाइड कराऊंगा फ्रेंड्स, जो आपके एग्जाम के दृष्टिकोण से काफ़ी महत्वपूर्ण होगा। चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले। प्रत्येक दिन आपको सिलेबस के अनुसार ही प्रैक्टिस सेट प्रोवाइड कराया जाएगा। तो चलिए इसका थोड़ा सिलेबस देख लेते हैं, उसी हिसाब से आप तैयारी करें। देखिए सिलेबस में आपको क्या लिखा हुआ है उसको देख लें, उसी के हिसाब से आप तैयारी करेंगे तो अच्छा रहेगा। आप देखिए यहाँ नियुक्ति प्रक्रिया में आपका है, पहले भी बता चुका हूँ कि टोटल है जो 100 प्रश्न पूछे जाएंगे, ठीक है। 2 घंटा का समय दिया जाएगा और एक अंक उस एक प्रश्न का मिलेगा, ठीक है फ्रेंड्स। तो चलिए समय को बचाते हुए डायरेक्ट पाठ्यक्रम को देख लेते हैं। देखिए इसमें पाठ्यक्रम के बारे में ज़्यादा कुछ विशेष नहीं दिया हुआ, इस पर विशेष ध्यान दीजिएगा, ठीक है। थोड़ा जूम कर देते हैं, देख लिया आप फ्रेंड्स इसका पाठ्यक्रम क्या है। जो आपका ये ऑफिशियल वेबसाइट पे नोटिस है उसी में है। जो पाठ्यक्रम है सिपाही चालक का, जो कांस्टेबल ड्राइवर का, उसका लिखित परीक्षा में सामान्य ज्ञान एवं समसामयिक मुद्दों से संबंधित प्रश्न पूछे जाएंगे। इसलिए फ्रेंड्स आप लोगों को पूरा जोर लगा देना है जीके जीएस पे, ठीक है। तो मैं जीके जीएस का ही प्रत्येक दिन प्रैक्टिस सेट कराऊंगा और समसामयिक और करंट अफेयर्स भी आपको देख करके जाना है। तो करंट अफेयर्स के लिए आपको लिए स्पेशल फ्रेंड्स आपका जो करंट अफेयर्स का चैनल ही बना दिया हूँ, जो इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक दिया हुआ है, तो वहाँ पर जाकर करंट अफेयर्स पढ़ें और ये मास्टरमाइंड जीके पर आपका जीके जीएस का प्रैक्टिस सेट करें। देखिए बता दूंगा कि इसमें आपको कुछ हिंदी से भी प्रश्न पूछा जाएगा, ठीक है फ्रेंड्स। 7-8 प्रश्न हिंदी से भी और मैथ से थोड़ा बहुत और रीजनिंग से भी थोड़ा बहुत रहेगा, लेकिन ज़्यादा क्वेश्चन जो रहेंगे सामान्य ज्ञान और समसामयिक से रहेंगे। तो आपको फोकस करना है सामान्य ज्ञान और समसामयिक। हिंदी का भी प्रैक्टिस सेट मैं आपको 5-7 प्रैक्टिस सेट प्रोवाइड करा दूंगा, जिससे आपका क्लियर हो जाएगा, ठीक है फ्रेंड्स। तो चलते हैं, आज से हम लोग शुरू किए हैं, तो आज से 10 दिन में 10 प्रैक्टिस सेट आपको मास्टर प्रैक्टिस सेट प्रोवाइड कराऊंगा। तो वीडियो को स्किप नहीं करिएगा, चलते हैं प्रैक्टिस सेट की ओर। चलिए तो वीडियो को शुरू करते हैं। देखिए इससे पहले मैं एक बात बताना चाहूँगा फ्रेंड्स कि ये जो प्रैक्टिस सेट है आपका bihar constable driver के लिए बहुत ही ज़बरदस्त प्रैक्टिस सेट है। आप पूरा प्रैक्टिस सेट देखिएगा तो आपको खुद अंदाज़ा लग जाएगा कि क्वेश्चन का लेवल किस टाइप का है और किस टाइप का क्वेश्चन आजकल एग्जाम में पूछा जाता है। और एक बात और ध्यान रखें फ्रेंड्स कि आपका जो bihar constable driver के लिए महत्वपूर्ण है, इसके साथ साथ आपको जो 8415 पदों के लिए जो मार्च में एग्जाम होने वाला है बिहार पुलिस, उसके लिए भी काफ़ी महत्वपूर्ण है, ठीक फ्रेंड्स। तो आप जो भी बिहार कांस्टेबल जो 21 मार्च में है उसके लिए भी महत्वपूर्ण है और bihar constable driver के लिए, तो इसलिए पूरा सभी लोग वीडियो को जरूर देखें। चलिए फ्रेंड्स वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। आज का पहला सवाल देखते हैं कि मोंगिया पतन किस राष्ट्र में स्थित है? तो मोंगिया पतन है जो आपका बांग्लादेश में स्थित है। सवाल नंबर 2, स्कूलों के निम्नलिखित नामों में से कौन सा जवाहरलाल नेहरू के साथ जुड़ा हुआ है? सवाल नंबर 2 का राइट आंसर हो जाएगा option number B, Navodaya school. सवाल नंबर 3 को देखें। सवाल नंबर 3 है, किसी परमाणु में, में परिक्रमण कर रहे किसी इलेक्ट्रॉन की कुल ऊर्जा कुल ऊर्जा क्या होती है? तो तीन का राइट आंसर हो जाएगा सदा ऋणात्मक होती है। किसी परमाणु में परिक्रमण कर रहे किसी इलेक्ट्रॉन की कुल ऊर्जा क्या होती है? सदा ऋणात्मक होती है। देखिए ये प्रैक्टिस सेट में आपको सभी क्षेत्र से क्वेश्चन शामिल किया गया है, साइंस से भी है, आर्ट्स, इतिहास, ज्योग्राफी सभी से है, ठीक है फ्रेंड्स, इसलिए पूरा प्रैक्टिस सेट जरूर देखें। तो सवाल नंबर तीन क्या था कि किसी परमाणु में परिक्रमण कर रहे किसी इलेक्ट्रॉन की कुल ऊर्जा क्या होती है? तो सदा ऋणात्मक होती है। सवाल नंबर चार को देखें, चाल बैंड इलेक्ट्रॉन सॉरी चालन बैंड इलेक्ट्रॉन की गतिशीलता छिद्रों से अधिक होती है क्योंकि चालन चालन बैंड इलेक्ट्रॉनों की गतिशीलता छिद्रों से अधिक होती है क्योंकि, तो सवाल नंबर चार का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, उनकी टक्कर कम बार होती है, यही कारण है कि चालन बैंड इलेक्ट्रॉनों की गतिशीलता छिद्रों से अधिक होती है। नेक्स्ट सवाल को देखते हैं, सवाल नंबर पांच है, न्यूक्लियस की द्रव्यमान संख्या क्या है? तो न्यूक्लियस का द्रव्यमान संख्या के बारे में पूछा जा रहा है, तो ये सदा उसके परमाणु क्रमांक से अधिक होता है। देखिए न्यूक्लियस का जो द्रव्यमान संख्या होता है वो क्या होता है? सदा परमाणु, सदा उसके परमाणु क्रमांक से अधिक होता है। चलिए सवाल नंबर छह को देखें। सवाल नंबर छह, प्रिज्म से गुजरने पर प्रकाश का कौन सा रंग सबसे अधिक विचलन दर्शाता है? चलिए इसका आंसर आप लोग बताएं, गेस करें, मैं सही आंसर फिर बताता हूं। सवाल का छह का क्या होगा? प्रिज्म से गुजरने पर प्रकाश का कौन सा रंग सबसे अधिक विचलन होता है? सवाल नंबर छह का correct answer option number C होगा, बैगनी। चलिए सवाल नंबर सात को देखते हैं। सवाल नंबर सात आपका है फ्रेंड्स कि ट्रांसफर के क्रोड के लिए सर्वोत्तम सर्वोत्तम द्रव्य है। देखिए ये बहुत बार एग्जाम में पूछा हुआ सवाल है। सात का क्या होगा? जो ट्रांसफर होता है उसका क्रोड के लिए सबसे उत्तम द्रव्य कौन सा है? सर्वोत्तम द्रव्य का है। सात का राइट आंसर हो जाएगा नर्म लोहा। चलिए सवाल नंबर आठ को देखते हैं। आयोडीन और पोटेशियम क्लोराइड के मिश्रण से आयोडीन को अलग किया जा सकता है किस विधि के द्वारा? तो आयोडीन और पोटेशियम क्लोराइड के मिश्रण से आयोडीन को अलग किया जा सकता है किस विधि के द्वारा? आठ का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, उधरपातन विधि के द्वारा। देखिए उधरपातन में क्या होता है फ्रेंड्स कि जब कोई पदार्थ को गर्म करते हैं तो क्या है कि द्रव अवस्था में ना होकर करके ठोस से डायरेक्ट वाष्प अवस्था में बदल जाता है, तो उसे ऊर्ध्वपातन कहा जाता है। जिसे आप कपूर को करिएगा तो लिक्विड अवस्था में नहीं आएगा, कपूर को जलाइएगा तो डायरेक्ट गैस अवस्था में हो जाएगा। तो मेरे ख्याल से इसका भी कॉन्सेप्ट आपका क्लियर हो गया होगा। तो आयोडीन और पोटेशियम क्लोराइड के मिश्रण से आयोडीन को अलग किया जाता है तो ऊर्ध्वपातन विधि के द्वारा किया जाता है। सवाल नंबर नौ को देखें, वह धातु पहचानिए जो निराविश निराविशी प्रकार की है। निराविशी प्रकार की कौन सी धातु है? तो इसका जो राइट आंसर होगा फ्रेंड्स सोना, गोल्ड सोना, ठीक है। बाकी जो कोबाल्ट, कैंडियम ये सब है जो क्या है निराविशी नहीं है, ठीक है। ये सब अगर मुंह में लेते हैं तो इससे कुछ इन्फेक्शन होता है, लेकिन स्वर्ण को मुंह में रखते हैं भी ले सकते हैं, जैसे चैन सिकड़ी, तो कुछ नहीं होता है। देखिए तो फ्रेंड्स बिल्कुल एकदम एग्जाम टाइप का प्रश्न है, इसलिए सभी पूरा जरूर देखिएगा फ्रेंड्स। चलिए सवाल नंबर दस है कि कोयले की खानों में प्रायः विस्फोट कराने वाली गैस कौन है?
तो बताएं इसका राइट आंसर क्या होगा, हाइड्रोजन, वायु, कार्बन मोनोऑक्साइड या मीथेन। सवाल नंबर दस का राइट आंसर हो जाएगा आपका मीथेन। टॉप मोस्ट वीवीआई के है, कोयले की खानों में प्रायः विस्फोट कराने वाली गैस है मीथेन। सवाल नंबर ग्यारह को देखें कि किसी परमाणु का रासायनिक व्यवहार निर्भर करता है उसके किस पे निर्भर करता है। ग्यारह का जो करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, न्यूक्लियस के गिर्द घूम रहे इलेक्ट्रॉन की संख्या पर। किसी परमाणु का रासायनिक व्यवहार किस पे निर्भर करता है? तो देखिए एक परमाणु है तो इसका इलेक्ट्रॉन क्या है, इसके चारों ओर चक्कर लगाते रहता है, जबकि नाभिक में प्रोटॉन प्लस न्यूट्रॉन रहता है, ठीक है। और द्रव्यमान संख्या बराबर यही होता है, प्रोटॉन की संख्या जोड़ न्यूट्रॉन की संख्या। तो ये भी याद रखिए, इलेक्ट्रॉन है जो कक्षा में चारों ओर वृत्ताकार पथों पर घूमते रहता है। तो कह रहा है किसी परमाणु का रासायनिक व्यवहार निर्भर करता है उसके न्यूक्लियस के गिर्द घूम रहे इलेक्ट्रॉन की संख्या पर। नेक्स्ट क्वेश्चन को लेते हैं फ्रेंड्स। धूम कोहरा में मौजूद आंखों में जलन पैदा करने वाला एक शक्तिशाली द्रव्य है। देखिए आप क्वेश्चन देख रहे होंगे तो क्वेश्चन का लेवल आपको समझ में आ गया होगा फ्रेंड्स, इसलिए पूरा जरूर देखें। सवाल नंबर बारह को, बारह का क्या होगा कि धूम कोहरा में मौजूद आंख में जलन पैदा करने वाला एक शक्तिशाली द्रव्य क्या है? तो बारह का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, ठीक है, पा, परा, पराकिसियो, पराकिस एसिटिल नाइट्रेट, ठीक है फ्रेंड्स, पराकिस एसिटिल नाइट्रेट। धूम कोहरा में मौजूद आंख में जलन पैदा करने वाला एक शक्तिशाली द्रव्य क्या है? तो पराकिस एसिटिल नाइट्रेट है। सवाल नंबर बारह का right answer option number C होगा। सवाल नंबर तेरह को देखें, कौन सा ऐसा फल है जिसमें असली फल भी है और दिखावटी फल भी मौजूद है? तो गेस करिए किसमें है जो असली और नकली दोनों एक तरह से कह सकते हैं, तो असली फल भी है और दिखावटी फल है। तो तेरह का बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट सवाल है। तो सवाल नंबर तेरह का करेक्ट आंसर हो जाएगा आम। आम एक ऐसा फल है जो असली फल भी है और दिखावटी फल भी है, ठीक है, यानी ऑप्शन नंबर तेरह का right answer option number C हो जाएगा आम। कौन सा ऐसा फल है जिसे असली भी और दिखावटी फल भी मौजूद है? तो किसमें? आम में है। चलिए सवाल नंबर अब चौदह को देखें, निम्नलिखित में से वह व्यक्ति कौन है जिन्हें भारत का राष्ट्रपति बनने से पहले भारत रत्न का पुरस्कार मिला था? सवाल नंबर चौदह का करेक्ट आंसर हो जाएगा option number C, doctor S Radhakrishnan. Next question को लेते हैं फ्रेंड्स। राष्ट्रपति राज्यसभा के लिए उन व्यक्तियों में से जो कला, साहित्य, सामाजिक सेवा आदि के क्षेत्र में ख्याति प्राप्त है, निम्न में से कितने व्यक्तियों को नामांकित करते हैं? तो राज्यसभा में कितने के करते हैं नामांकित? मेरे ख्याल से आप लोग को पता होना चाहिए, पंद्रह का बारह का, ऑप्शन नंबर सी। सवाल नंबर सोलह को देखें कि संसार में सबसे, संसार में सबसे पहली महिला प्रधानमंत्री किस देश की बनी थी? तो भंडारनायके सबको याद होगा फ्रेंड्स। सोलह का क्या हो जाएगा? बी, श्रीलंका में बनी थी। चलिए चलिए सवाल नंबर सत्रह को देखें। निम्नलिखित में से कौन सा रोग नाइट्रेट संदूषित भोजन तथा जल के उपभोग के द्वारा होता है? टॉप मोस्ट वीवीआई जीके है फ्रेंड्स। सत्रह का कि निम्नलिखित में से कौन सा रोग नाइट्रेट संदूषित भोजन तथा जल के उपभोग के द्वारा होता है? सत्रह का जो करेक्ट आंसर हो जाएगा option number C, blue baby syndrome. याद रखिएगा, कौन सा रोग नाइट्रेट संदूषित और भोजन तथा जल के उपभोग के द्वारा होता है? तो ब्लू बेबी सिंड्रोम होता है। सवाल नंबर अठारह को देखें, किसी किसी कालीन की सफाई के लिए यदि उसे पीछे से पीटा जाए तो उसमें कौन सा नियम लागू होगा? कालीन यानी जो कम्बल होता है तो उसको सफाई के लिए जैसे झाड़ते हैं, पीटते हैं डंडा से, तो कौन सा नियम इसमें लगेगा? बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो इसमें गति का पहला नियम यानी गति का पहला नियम ऑप्शन नंबर ए इसका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। सवाल एक बार फिर से सुने, काफी महत्वपूर्ण है कि किसी कालीन की सफाई के लिए यदि उसे छड़ी से पीटा जाए तो उसमें कौन सा नियम लागू होगा? तो गति का पहला नियम। याद रखिए, गति के पहला का नियम को जड़त्व का नियम भी कहा जाता है। यह भी प्रश्न पूछा जाता है कि न्यूटन के किस गति के नियम को जड़त्व का नियम कहा जाता है, तो आपका ऑप्शन नंबर ए इसका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा, अठारह का ए। चलिए सवाल नंबर उन्नीस को देखते हैं कि शीत ऋतु के दिनों में हम मौसम किस प्रकार का होने पर ज़्यादा ठंड महसूस करते हैं। देखिए अभी एक क्वेश्चन हो सकता है कि हंड्रेड परसेंट आपको एग्जाम में पूछा जाए, मौसम से रिलेटेड है और अभी मौसम चल भी रहा है उस तरह का, ठीक है फ्रेंड्स। तो सवाल नंबर उन्नीस का राइट आंसर क्या होगा कि शीत ऋतु के दिन में हम मौसम किस प्रकार के होने पर ज़्यादा ठंड महसूस करते हैं? तो देखिए साफ मौसम रहेगा तो आपको ज़्यादा हमको ठंड महसूस होता है। उन्नीस का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। अब जब बादल घिरा हुआ रहेगा, मेघाच्छन्न मौसम रहेगा, तो उस दिन देखिएगा आपको ठंड कम महसूस होगी, लेकिन साफ मौसम के दिन अधिक ठंड महसूस होता है। क्वेश्चन नंबर बीस को देखें। क्वेश्चन नंबर बीस है फ्रेंड्स कि भारत में सबसे बड़ा जनजातीय समुदाय है। तो भारत में सबसे बड़ा जनजातीय समुदाय कौन सा है? बीस का राइट आंसर तो गोंड हो जाएगा, option number B, top most VVI है। गोंड है जो भारत में सबसे बड़ा जनजातीय समुदाय है। सवाल नंबर इक्कीस को देखें, क्षैतिज मांग वक्र होता है, बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट ये भी है इक्कीस का। हम्म, क्षैतिज मांग वक्र कब होता है? इक्कीस का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, पूर्ण लोचदार। क्षैतिज मांग वक्र होता है कैसा? तो पूर्ण लोचदार होता है। सवाल नंबर बाईस को देखिए। सवाल नंबर बाईस है, एकाधिकारी प्रतियोगिता का सिद्धांत संयुक्त राज्य अमेरिका में प्रतिपादित किया गया। एकाधिकारी प्रतियोगिता का सिद्धांत संयुक्त राज्य अमेरिका में प्रतिपादित किया गया किसके द्वारा? बाईस का करेक्ट आंसर हो जाएगा option number B, Edward Chamberlin के द्वारा एकाधिकारी प्रतियोगिता का सिद्धांत संयुक्त राज्य अमेरिका में प्रतिपादित किया गया था, एडवर्ड चैम्बरलिन के द्वारा। नेक्स्ट सवाल को देखते हैं कि उत-, उत्पादन फलन संबंध स्थापित करता है। तो उत्पादन फलन संबंध, देखिए इकोनॉमिक्स का बहुत ही अच्छा सवाल है कि उत्पादन फलन संबंध स्थापित करता है? तेईस का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, निवेश का उत्पादन के साथ में। किसके? निवेश के उत्पादन के साथ में। उत्पादन फलन याद रखिएगा, निवेश का उत्पादन के साथ में। सवाल नंबर चौबीस को देखें, किस प्रकार के उत्पादों के लिए सी ए सी पी न्यूनतम समर्थन कीमत की सिफारिश करता है? टॉप मोस्ट वीवीआई क्वेश्चन है, इसका सर गेस करें राइट आंसर क्या होगा। तो किस प्रकार के उत्पादों के लिए सी ए सी पी न्यूनतम समर्थन कीमत की सिफारिश करता है? चौबीस का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, कृषि उत्पाद के लिए। सवाल नंबर पच्चीस को देखते हैं, बढ़ते हुए प्रतिफल के अंतर्गत पूर्ति वक्र होता है। तो बढ़ते हुए प्रतिफल के अंतर्गत पूर्ति वक्र होता है। पच्चीस का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, बाएं से दाएँ ऋणात्मक प्रवणन प्रवण। ठीक है, बढ़ते हुए प्रतिफल के अंतर्गत पूर्ति वक्र होता है, बाएँ से दाएँ ऋणात्मक प्रवण। सवाल नंबर 26 को देखें, नागरिकता प्राप्त करने के लिए शर्तें निर्धारित करने वाला सक्षम निकाय कौन सा है? सवाल नंबर 26 का राइट आंसर क्या हो जाएगा? गेस करें, नागरिकता प्राप्त करने के लिए शर्तें निर्धारित करने वाला सक्षम निकाय कौन सा है? <clears throat> सॉरी, इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, संसद यानी पार्लियामेंट। ठीक है, बहुत अच्छा सवाल है ये। नागरिकता प्राप्त करने के लिए शर्तें निर्धारित करने वाला सक्षम निकाय कौन है? संसद। चलिए सवाल नंबर सत्ताईस को देखते हैं। सवाल नंबर सत्ताईस है आपका, संसद की किस वित्तीय समिति में राज्यसभा का कोई प्रतिनिधित्व नहीं होता है? गेस करें सत्ताईस का राइट आंसर क्या होगा। तो कौन सा होगा फ्रेंड्स? संसद की किस वित्तीय समिति में राज्यसभा का कोई प्रतिनिधित्व नहीं होता है? सत्ताईस नंबर सवाल का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, प्राकलन समिति में आपका राज्यसभा का नहीं होता है। लोकलेखा समिति में होता है फ्रेंड्स, इसमें राज्यसभा का, लेकिन प्राकलन समिति में नहीं होता है राज्यसभा का। चलिए सवाल नंबर अट्ठाईस को देखिए। सवाल नंबर अट्ठाईस है, भारतीय संविधान नागरिकों के लिए आर्थिक न्याय किसके माध्यम से सुनिश्चित करता है? टॉप देखिए फ्रेंड्स, आप लोग कमेंट करके जरूर बताइए कि क्वेश्चन का लेवल कैसा है। ठीक है, देखिए और जो प्रैक्टिस सेट है फ्रेंड्स, और ये प्रैक्टिस सेट में आपको बहुत भिन्न मिलेगा। ठीक है, इस टाइप का प्रैक्टिस सेट आपको शायद ही मिलेगा। तो इसका क्वेश्चन का लेवल कैसा आप लोग हमें कमेंट करके बताइएगा जरूर। ठीक है, और देखिए बिल्कुल एग्जाम टाइप क्वेश्चन है, इसलिए हम मैं बार बार रिक्वेस्ट कर रहा हूँ कि प्रत्येक दिन आप देखिएगा, इससे आपको कोई भी प्रतियोगिता परीक्षा हो सब में फायदा होने वाला है। चलिए अट्ठाईस को देखें, <clears throat> सॉरी, भारतीय संविधान नागरिकों के लिए आर्थिक न्याय किसके माध्यम से सुनिश्चित करता है? अट्ठाईस का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, राज्य नीति के निदेशक सिद्धांतों के। भारतीय संविधान नागरिकों के लिए आर्थिक न्याय किसके माध्यम से सुनिश्चित करता है? तो राज्य के नीति निदेशक सिद्धांतों से। चलिए सवाल नंबर उनतीस को देखते हैं, संविधान की व्याख्या कौन करता है?
उनतीस का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, जो संविधान का व्याख्या करता है वो क्या करता है? न्यायपालिका करता है, ठीक है। कौन करता है? न्यायपालिका। बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट सवाल है, बहुत अच्छा सवाल है। संविधान की व्याख्या कौन करता है? देखिए ऑप्शन भी इस तरह से दिया हुआ है, कार्यपालिका, राष्ट्रपति और विधानमंडल। तो याद रखिएगा संविधान की व्याख्या आपका न्यायपालिका करता है। सवाल नंबर तीस को देखिए, सवाल नंबर तीस है, राज्यसभा के सदस्य का चुनाव कितनी अवधि के लिए किया जाता है? इसका करेक्ट आंसर क्या होगा फ्रेंड्स? तो सभी को पता है आपका छह वर्ष को लिए किया जाता है। राज्यसभा के सदस्य का चुनाव कितनी अवधि के लिए किया जाता है? तो छह वर्षों के लिए किया जाता है। और यह एक अस्थायी सदन है, ठीक है। राज्यसभा ये जो है आपका अस्थायी सदन है, याद रखिएगा। जबकि लोकसभा है जो अस्थायी सदस्य है, ठीक है। और ये जो राज्यसभा है जो आपका संसद का कौन सा सदन है? तो उच्च सदन है, याद रखें। चलिए सवाल नंबर इकतीस को देखते हैं कि ज्ञानपीठ पुरस्कार किस क्षेत्र वाले को दिया जाता है? इकतीस का करेक्ट आंसर हो जाएगा साहित्य के क्षेत्र में ज्ञानपीठ पुरस्कार दिया जाता है। सवाल नंबर बत्तीस को देखें, संयुक्त राष्ट्र संघ यूएनओ, ठीक है, का महासचिव बनने वाला पहला अफ्रीकी नागरिक था। अफ्रीका का कौन था पहला नागरिक हो? तो आपका बुतरस घाली था, जो पहली अफ्रीका अफ्रीकी नागरिक था जो संयुक्त राष्ट्र संघ का महासचिव बना था। संयुक्त राष्ट्र संघ का महासचिव बनने वाला पहला अफ्रीकी नागरिक कौन था? तब बुतरस घाली। सवाल नंबर बत्तीस का right answer option number B हो जाएगा। सवाल नंबर तैतीस को देखें, लाला लाजपत राय किसके विरुद्ध प्रदर्शन कर रहे थे जब वे पुलिस की नृशंसता का शिकार हुए थे? तैतीस का करेक्ट आंसर हो जाएगा साइमन कमीशन, ठीक है। साइमन कमीशन का विरोध किए थे फ्रेंड्स, और वहीं पर इनको विरोध करते हुए इस समय अंग्रेजों की लाठी से इनको सर पे चोट लगी थी और इनकी मृत्यु हो गई थी। याद रखिएगा लाला लाजपत राय की एक बहुत ही फेमस कृति है अनहैप्पी इंडिया, याद रखिएगा क्या चाहिए? अनहैप्पी इंडिया, ठीक है। अनहैप्पी इंडिया है जो आपको लाला लाजपत राय के द्वारा लिखा गया है ये बुक, ये याद रखिएगा। तो क्या यहाँ सवाल पूछा गया था आपका, लाला लाजपत राय किसके विरुद्ध प्रदर्शन कर रहे थे? तो जब वो पुलिस की निरंतरता का शिकार हुए थे तो आपका Simon commission, option number C बिल्कुल राइट आंसर है। लाला अनहैप्पी इंडिया के लेखक भी वही हैं, याद रखिएगा। सवाल नंबर चौंतीस को देखें, ऋग्वैदिक आर्य पाशुचारी लोग थे, यह इस तथ्य से पुष्ट होता है कि क्या होता है कि ऋग्वैदिक आर्य पाशुचारी लोग थे, यह इस तथ्य से पुष्ट होता है कि ए, इसका जो राइट आंसर है फ्रेंड्स आपका उपयुक्त सभी है। पढ़ के मैं सुना देता हूं कि ऋग्वैदिक आर्य पाशुचार्य लोग थे, यह इससे तथ्य से पुष्टि होता है कि ऋग्वाद ऋग्वेद में गाय के अनेक संदर्भ थे, अधिकांश युद्ध गायों के लिए लड़े गए थे, पुरोहितों को दिए जाने वाला उपहार प्रायः गाय होती थी न कि जमीन। यानी सही है, ऋग्वैदिक आर्य पाशुचार्य लोग थे, इसके लिए सभी कथन सही है। चलिए सवाल नंबर पैंतीस को देखते हैं कि प्रसिद्ध खजुराहो मंदिर का निर्माण निम्नलिखित में से किसने किया था? तो पैंतीस का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए चंदेल। इसका तो मैं ऐसा ट्रिक बताया था फ्रेंड्स कि आप लोग जिंदगी में कभी नहीं हो भूलिएगा। खजुराहे खजुराहो मंदिर का निर्माण किसने किया था? तो चंदेलों ने। अब देखिए किस तरह से याद रखना है। देखिए चांदिल यानी जिसके सर में बल बाल नहीं होता है फ्रेंड्स, वो अक्सर देखिए माथा पे हाथ फेरते रहता है, खजुराते रहता है, ठीक है। तो इस तरह से कुछ याद रखें, खजुराहे यानी जब भी खजुराहे के बात आए तो आपको चंदेल यानी अपना चांदिल सर पे हाथ रख लेना है। तो इस तरह से कुछ याद तुक्का भिड़ा लें ताकि आपको एग्जाम में कंफ्यूजन नहीं हो। तो मेरे ख्याल से आप कभी नहीं भूलिएगा, खजुराहो मंदिर चंदेल वंश यानी चंदेल जो चांदिल है वही सर को खुजलाता है। इस तरह से बैठा लिया, मैं तो इसी तरह से याद रखता हूँ, कभी नहीं भूलता हूँ। सवाल नंबर पैंतीस का right answer option number A हो गया, खजुराहो का चंदेल राजाओं द्वारा। चलिए सवाल नंबर छत्तीस को देखते हैं कि भारत के स्थलाकृति मानचित्र निम्नलिखित में से कौन सा संगठन बनाता है। छत्तीस का जो करेक्ट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर बी, भारतीय सर्वेक्षण। बहुत इंपॉर्टेंट है कि भारत के स्थलाकृति मानचित्र निम्नलिखित में से कौन सा संगठन बनाता है, तो आपका भारतीय सर्वेक्षण विभाग है, यही जो आपका उसका स्थलाकृति और मानचित्र बनाता है, याद रखिएगा। ना कि भारतीय भौगोलिक सर्वेक्षण विभाग, भारतीय भूवैज्ञानिक सर्वेक्षण विभाग, भारतीय पुरातात्विक विज्ञान। देखिए इस टाइप का प्रश्न आपको हंड्रेड परसेंट एग्जाम में पूछा जा सकता है। बहुत ही इसका जो ऑप्शन दिया हुआ है बहुत नज़दीक सटा करके दिया हुआ है फ्रेंड्स, मतलब कि डिफरेंस आप नहीं कर सकते हैं, ठीक है। देखिए एक बार फिर से सुन देखिए कितना ऑप्शन किस तरह से दिया हुआ है कि भारत के स्थलाकृति मानचित्र निम्नलिखित में से कौन सा संगठन बनाता है। ऑप्शन देखिए, भारतीय भौगोलिक सर्वेक्षण लग रहा है ये भी हो जाएगा, भारतीय सर्वेक्षण लगता है ये भी हो सकता है, लग रहा है कि भारतीय भूवैज्ञानिक सर्वेक्षण ये भी होगा, लग रहा है कि भारतीय पुरातात्विक सर्वेक्षण ये भी लग रहा है। तो इस टाइप का प्रश्न आप नोटबुक में लिख कर करके रट ले, ठीक है। तो भारत के स्थलाकृति मानचित्र निम्नलिखित में से कौन सा संगठन बनाता है, तो आपका ऑप्शन नंबर बीस का बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा भारतीय सर्वेक्षण विभाग सिर्फ। चलिए सवाल नंबर सैंतीस को देखते हैं कि कौन सा देश सबसे अधिक लकड़ी पैदा करता है, सबसे अधिक लकड़ी कौन सा देश में होता है फ्रेंड्स, तो ब्राजील में होता है, ठीक है। सवाल नंबर सैंतीस का correct answer option number B होगा, सबसे ज्यादा लकड़ी पैदा करने वाला देश कौन सा है, ब्राजील है। अड़तीस नंबर, सीसा का सबसे महत्वपूर्ण अयस्क क्या है, मेरे ख्याल से सबको पता होना चाहिए, गैलेना है जो सीसा का महत्वपूर्ण अयस्क है, ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा अड़तीस का। चलिए फ्रेंड्स अब सवाल नंबर उनचालीस को देखते हैं। सवाल नंबर उनचालीस आपका है, सवाल नंबर उनचालीस है, निम्नलिखित में से कौन सी भारत में रबी फसल नहीं है। देखिए ये भी प्रश्न पूछा जाएगा, मैं पहले बताया था कि इसमें सब तरह का प्रश्न मिक्स है फ्रेंड्स, आप पूरा वीडियो देख रहे हैं तो आपको समझ में आ गया होगा क्वेश्चन का लेवल कैसा है, इसी टाइप का एग्जाम में पूछा जाता है। उनचालीस का राइट आंसर क्या होगा, कह रहा है निम्नलिखित में से कौन सी भारत की रबी फसल नहीं है, तो गेहूं रबी फसल है, रेपसीड यानी सरसों भी है, ठीक है फ्रेंड्स, आपका जौ भी है, जूट है जो आपका खरीफ फसल के अंतर्गत नहीं आता है, ये आपको सॉरी रबी फसल के अंतर्गत नहीं आता है, खरीफ फसल के अंतर्गत आता है, ठीक है। तो समझ गए होंगे कि निम्नलिखित में से कौन सी भारत की रबी फसल नहीं है, तो जूट नहीं है। सवाल नंबर चालीस देखिए, किस क्षेत्र में जनसंख्या का घनत्व किसी संख्या से मापा जाता है, ठीक है, किसी क्षेत्र में जनसंख्या का घनत्व किसकी संख्या से मापा जाता है। सवाल नंबर चालीस का क्या हो जाएगा, तो लोगों के, सिंपल है, लोगों की जनसंख्या से मापा जाता है डेंसिटी वहां का। चलिए सवाल नंबर इकतालीस को देखते हैं कि आर्की ओप आर्कियोप्टेरिक्स, ठीक है, आर्कियोप्टेरिक्स, आर्कियोप्टेरिक्स निम्न में निम्न सरीसृप लक्षण थे। आर्कियोप्टेरिक्स में निम्न सरीसृपीय लक्षण थे। इकतालीस का जो राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, नख, रित पंख, जबड़े पर दांत और मूछ। ठीक है फ्रेंड्स, जो देखिए आपका दिया हुआ है कि आर्कियोप्टेरिक्स में स, में निम्न शरीर शरीर सरीसृपीय लक्षण कौन कौन थे, तो क्या था, नख, नखरित पंख थे उसमें, जबड़े पर जबड़े पर दांत था और पूंछ था। तो ऑप्शन नंबर बीस का राइट आंसर हो जाएगा। चलिए सवाल नंबर बयालीस को देखें कि निम्नलिखित में से किस जंतु में तंत्रिका तंत्र नहीं होता है। गेस करें तो तंत्रिका तंत्र किसमें नहीं होता, जोक में होता है, टेपवर्म में भी, घोंघा में होता है, अमीबा में आपको तंत्रिका तंत्र नहीं होता है। ऑप्शन नंबर सी इसका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। सवाल नंबर तैंतालीस को देखिए फ्रेंड्स, सवाल नंबर तैंतालीस है निम्नलिखित में से कौन मलेरिया पैदा करता है। तो मलेरिया कौन पैदा करता है सभी जानते होंगे मेरे से, प्रोटोजोआ। ठीक है, जो मादा एनफ्लुएंजा जो मच्छर है वो किसके अंतर्गत आएगा, तो आपका प्रोटोजोआ के अंतर्गत आता है। तो सवाल नंबर तैंतालीस का right answer option number C हो जाएगा, प्रोटोजोआ। निम्नलिखित में से कौन मलेरिया पैदा करता है, तो प्रोटोजोआ याद रखिए, मच्छर का नाम क्या, मादा एनफ्लुएंजा। चलिए सवाल नंबर चौवालीस को देखते हैं। सवाल नंबर चौवालीस है जोड़ पर यूरिक एसिड क्रिस्टलों का एकत्र हो जाना कारण है, क्या होता है, तो सभी जानते हैं कि गठिया रोग हो जाता है फ्रेंड्स। देखिए गठिया रोग कब होता है, जब टेहुने जो जोड़ होता है ना वहाँ पे आपका यूरिक एसिड क्रिस्टल का एकत्र हो जाता है। तो इसका right answer option number A हो जाएगा। देखिए इसको, इस सवाल को इस तरह से घुमा के पूछा जा सकता है कि जोड़ों में दर्द होता है किसके कारण, तो यूरिक एसिड के कारण। या तो गठिया रोग भी हो जाता है तो कौन सा एसिड है जो घुटनों में जमा हो जाता है, तो यूरिक एसिड। तो देखिए वही सवाल को इसको उलट करके पूछा है कि जोड़ पर यूरिक एसिड क्रिस्टलों का एकत्र हो जाना का कारण क्या है, तो गठिया का कारण है। चालीस चौवालीस का ऑप्शन नंबर ए। पैंतालीस के देखिए निम्नलिखित में से किस कोशिकीय द्रव्य कोशिका अंग को यूकैरियोटिक कोशिकाओं के भीतर प्रोकैरियोटिक कोशिकाओं माना जाता है। सवाल एक बार से फिर से सुने, ऑप्शन इसका ऑप्शन है कि निम्नलिखित में से किस कोशिका द्रव्य कोशिका अंग को यूके-, यूकैरियोटिक कोशिकाओं के भीतर प्रोकैरियोटिक कोशिकाएं माना जाता है। तो यूकैरियोटिक कोशिकाओं के भीतर प्रोकैरियोटिक कोशिका किसे माना जाता है, तो याद कर लें सवाल नंबर आपका जो 45 है इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए सूत्र कणिका, यानी माइटोकॉन्ड्रिया को, माइटोकॉन्ड्रिया जिसे ऊर्जागिरी कहा जाता है कोशिका का, ठीक है फ्रेंड्स। और लाइसोसोम को आत्महत्या के थैली कहा जाता है, जो आपको पूछा गया था फॉरेस्टर में, ठीक है, तो ये भी याद रखें। चलिए सवाल नंबर 46 को देखें कि नाइट्रोजनी आहार है, नाइट्रोजनी आहार क्या है, तो ये देखिए नाइट्रोजनी आहार आपका आ जाएगा प्रोटीन आ जाएगा, ऑप्शन नंबर सी है जो बिल्कुल राइट आंसर है। चलिए सवाल नंबर सैंतालीस को देखिए, वन आच्छादन के कम होने का कारण क्या है, सैंतालीस का तो क्या है, सबसे बड़ी जो कारण है कि जनसंख्या में तीव्र वृद्धि हो रही है, यानी बढ़ती हुई आबादी है जो वन आच्छादन का मुख्य कारण, प्रमुख कारण है, ठीक है।
चलिए सवाल नंबर अड़तालीस को देखिए, ग्रीन हाउस प्रभाव का अर्थ क्या होता है? टॉप मोस्ट बीबीआई सवाल है जीएस का क्या होता है? तो इसमें क्या होता है कि वायुमंडलीय कार्बन डाइऑक्साइड के कारण सौर ऊर्जा का विपासन होता है। करेक्ट आंसर इसका ये हो जाएगा। देखिए इसका भी बहुत ऑप्शन दिया हुआ है नियर बाय कर करके ग्रीन हाउस प्रभाव का क्या अर्थ होता है, तो ए में दिया देखिए उष्णकटिबंधीय प्रदूषण में मकानों में प्रदूषण, वायुमंडलीय ऑक्सीजन के कारण सौर ऊर्जा का विपासन, इसमें वायुमंडलीय कार्बन डाइऑक्साइड के कारण सौर ऊर्जा का विपासन। जैसा कि आप लोग इससे भी पकड़ सकते हैं कि कार्बन डाइऑक्साइड है जो आपका मुख्य रूप से क्या है, ग्रीन हाउस प्रभाव गैस के अंतर्गत आता है। अगर आपसे सवाल पूछा जाए कि ग्रीन हाउस गैसों में सबसे ज्यादा संख्या कौन सा गैस के, तो याद रखिए फ्रेंड्स किसका है, जल वाष्प की संख्या सबसे ज्यादा है। ये भी सवाल आपको पूछा जाता है तो ये भी आप जरूर याद रखिएगा किसका, जल वाष्प की संख्या है जो सबसे ज्यादा है। ये क्वेश्चन हो सकता है एग्जाम में पूछा जाए। तो यहाँ पर दो प्रश्न बन रहा है फ्रेंड्स कि ग्रीन हाउस प्रभाव का अर्थ क्या है, तो वायुमंडलीय, वायुमंडल का, वायुमंडलीय कार्बन डाइऑक्साइड के कारण सौर ऊर्जा का विपासन, और ग्रीन हाउस में सबसे ज़्यादा कौन सा गैस है प्रधानता है, कौन सा गैस सबसे ज़्यादा है ग्रीन हाउस गैस में, तो जलवाष्प है, ये भी याद रखिएगा। चलिए सवाल नंबर उनचास को देखते हैं। सवाल नंबर उनचास है, निम्नलिखित में से वह अंग कौन सा है जिसमें पानी, वसा तथा विभिन्न अपचय अपशिष्ट उत्सर्जित होते रहते हैं? उनचास का बहुत ज़्यादा है, तो मानव शरीर का सबसे मानव शरीर का सबसे प्रमुख उत्सर्जी उत्सर्जी अंग आप किसे मान, मानते हैं, वही इसका आंसर होगा। तो सबसे प्रमुख उत्सर्जन अंग है आपका किडनी यानी वृक्क है। ऑप्शन नंबर ए राइट है। देखिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट सवाल है, बहुत अच्छा सवाल है। निम्नलिखित में से वह कौन सा है जिसे पानी, वसा तथा विभिन्न अपचय जैसे कैटाबोलिक अपशिष्ट उत्सर्जित होते रहते हैं, तो आपका वृक्क यानी किडनी होगा। इस वीडियो का लास्ट सवाल और टॉप मोस्ट वीवीआई सवाल है, मोटर कार के धुएं में मानसिक रोग पैदा करने वाले प्रदूषक को क्या कहते हैं? सीसा कहते हैं, नाइट्रोजन ऑक्साइड कहते हैं, सल्फर डाइऑक्साइड कहते हैं, क्या कहते हैं फ्रेंड्स? सवाल नंबर पचास का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए सीसा। तो मेरे ख्याल से आप पूरा प्रैक्टिस सेट देखे होंगे तो क्वेश्चन का लेवल आप लोग को पता चल गया होगा फ्रेंड्स। और जो कांस्टेबल ड्राइवर का एग्जाम है उसमें आपको सामान्य ज्ञान से ज़बरदस्त प्रश्न पूछा जाएगा, साथ साथ में समसामयिक से पूछा जाएगा यानी करंट अफेयर से। तो आप लोग के लिए स्पेशल करंट अफेयर्स का चैनल बना दिया है जिसका लिंक इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, तो वहाँ पर जाइए फटाफट देखिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए। और साथ में आप पीडीएफ के साथ फ्रेंड्स वहाँ आपको जो भी करंट अफेयर्स मैं दे रहा हूँ उसका पीडीएफ दे रहा हूँ आपके सहूलियत के लिए, ताकि सभी पीडीएफ को आप कलेक्ट करके रखें और एग्जाम के टाइम में फटाफट करंट अफेयर्स एक नज़र देख करके चले जाए। उसमें सब चुनिंदा चुनिंदा प्रश्नों का ही करंट अफेयर का संग्रह है जो बिल्कुल एग्जाम टाइप का है, जो एग्जाम में पूछने जाए पूछने लायक है। एक बार उस चैनल पे जाए फ्रेंड्स, देख लें उसको, तो आप अपना पता चल जाएगा कि क्वेश्चन का लेवल कैसा है। ठीक है फ्रेंड्स, तो प्रत्येक दिन आपको आज से दस दिन में दस master practice set constable driver के लिए प्रोवाइड कराया जाएगा। देखने के लिए थैंक यू, धन्यवाद।